सबी दर्शकों को नमस्कार जैसर कृष्णा प्रणाम शनी का कारकत्व वाला वीडियो आपको मिल चुका होगा अब हम आपको शनी के बारह घरों में बारह भावों में होने का प्रभाव फला देश देने जा रहे हैं चार्ट रेडी कर लीजिए आप अपनी जन्मा कुंड़ी सामने रख लीजिए चार्ट के माध्यम से देखने से आपको सही आपका अच्छा फला देश आपको प्राप्त हो सकता है तो सामने रखिए चार्ट और हम चर्शा करते हैं पहले लगन से लेकर के बारह घर तक होगा वह व्यक्ति वह जातक एक तो बड़ा समय का पालन करने वाला समय सारणी बना करके सुनियोजित भंग से कारिक करने वाला होगा और काम करने की दूसरों को प्रेड़ना देगा हलाकि इस व्यक्ति की धर्म और भगवान में बहुत आस्था नहीं होती कई ऐसे जातक तो चिंता ग्रस्त और शारिरिक दुख से पीडित रहते हैं लगनमिशनी होने के कारणा काम काज में थोड़ी बो ढिलाई भी देते हैं आलस भी देते हैं बाधा पड़ती है रुकाउटे आती ही काम काज में और यह व्यक्ति धन को धीरे धीरे जोड़ता है एक एक पाई जोड़ता है विद्वानों ने तुला, धरू, मकर, कुम्ब तथा मीन, लगनस्त, शनी को उत्तम बताया है ऐसा जातक सुन्दर, लंबा पतला, विद्वान, दीरगायू, मतांतर से जातक धीर और गंभीर, पर्शमी, दाइत तो निरवाह, जिम्मेदारी उठाने वाला व्यक्ति होता है, कुशल होता है, और द्रसंकल्पी होता है, भावना या संबेगों में बहना, उसे अच्छा नहीं लगता है, emotional नहीं होता है, कर्तव बिनिष्ट होता है, और अपने द्रिश्टी मातर से यह व्यक्ति शत्रू को, अगले को डराने वाला होता है, भैवीत क लगन में शनी गर है तो ऐसा फलादेश है। दो तीय भाव में अगर शनी है तो धीमी किन्तु अबाध गती से, धीमी गती होगी लेकिन अबाध धन देगे दूसरे गर में। आर्थिक दबाव तो निश्चित होगा लेकिन स्प्राप्त संपत्ती हमेशा के लिए उसके पास रहती है, चिरस्थाई रहती है। लोकप्रिया, जातक और यशश्वी होता है। यदि यहाँ पर शनी का पापत्त है, शनी पापी हैं, तो कौटुम्बिक सुख, क्योंकि दूसरा अगर्ज कुटुम्ब है, कौटुम्बिक सुख नहीं देंगे। कुविचार और कुरूपता दे देते हैं, पापत्तो, शनी देव। और कभी कबार बहुत हिम्मत मेहनत करने पर, परश्रम करने पर भी धन थोड़ा मिलता है। मजब मेहनत ज्यादा, पैसा कम। बाणिज्य, द्यापारी, बुद्धी इसके पास होती है, व्यक्ति चतुर होता है। ये बहुत सोच समझ करके नेने लेगा दूसरे घर में जिसका शनी होगा। और कमपटीशन बहुत देता है। दूसरों पर विश्वास ये विक्ति करने ही पाता। कई जातक कुटुम्ब से, परिवार से, घर से दूर रहते हैं और कटुभाशी होते हैं। ऐसे जातक सावधानी सजगता से, मितब्यता से धन जोडने में सफल होते हैं। शुब दृष्टी प्राप्त होने पर शनी को धनस्त शनी भूमी में पूजी निवेश करवाते हैं। कठिन परिश्वम वाले कारियों से धन प्राप्त करवाते हैं। कई जातक पैत्रिक समपता से परिपूर धन अड्डे होते हैं। दृतिय घर में शनी का प्रभावयसा बताया गया है। त्रतिय घर में शनी, त्रतिय घर मंगल की पूजी है, दुतिय घर धन भाव, कुटम भाव है, पराक्रम तीसरा, यहां पर जातक को धन और शत्रू पर बिजे प्रदान करने की शक्ति देंगे शनी, उदार, यशश्वी, घर में रहकर के ये विक्ति सुखी रहता है, अगर का पापत्व है, तो यात्रा में दुरभाग्य और वाहन दुरगटना का सूचक भी है, बिल्कुल कंप्लीट की ये बात है, ऐसा जातक बहुत अधिक सावधान और दुढ़निस्चेई भी होता है, ब्योहारिक तथा यथार्थवादी, योजना पर कार्य करके भाग्यवर जान पड़ता है, इसके जीवन में बहाई बहन का बिशेश महत्त हुआ करता है, बहुत महत्त देता है, कई जातक संबंधियों से हुए अनुबंध वारता, यात्रा में बिलंब, अत्वा भाईयों के कार्ण, दुख और कलेश भी प्राप्त करते हैं, गंभीर चिंतन और अध्यन की प्रकृति जोतिश्वा गुडविद्याओं में इस बिक्ति की रुची होती है और सफलता भी देती है, चतुर्थ भाव में शनी, अगर हैं आपकी जन्मकुल्ले में, तो संबेदन शील होगी आप, भाव उक होंगे आप, ज्यादा संबेदना भावनात्मक बंधों को गर्बढ कर देती है, कई जातक बच्पन में ही घर की जिम्मिदारियों का बोज उठाने पे मजबूर हो जाते हैं, बहुदा ऐसे जातक ग्रह, सज्जा, भवन, निर्माण, अथवा, क्रिशी और बागवानी के छेत्र में सफलता भरत करते हैं, सुख भाव का शनी कारेक्षेत्र में प्रभाव तो डालते ही हैं, जातक समय पर काम करने में विश्वास करता है, यदा कदा वो अपने सहयोगियों को भी मानो घड़ी की सुईयों से लटका देता है कि जल्दी जल्दी ये काम करिये, ठीक है, कई जातक पैत्रिक सबत्ती क की हानी, माता को रोग पीड़ा तथा मन की चिंता से कलेश भी प्राप्त करते हैं, घर खर्च में मितब्वेता, अनावश्य खर्चों में कटावती और छोटी बचत से जातक आवश्यकताएं, सुविधाएं जुटा कर सुखी होता है, थोड़ा-थोड़ा धने कटा करता ह पर नाजायज खर्च नहीं करता हूँ, मजबूरी में करना पड़े वात लगती है, पीछे भी नहीं हटता, लेकिन नाजायज खर्चा नहीं करेगा और अपने लिए तो खास तोरस भी करेगा, पंचंभाव में शनी, पुत्रभाव में सनी, संतान को अस्वस्त करते हैं, और एवर्शन जिसको कहते हैं, जातक को ब्रह्मन शील बनाते हैं, लेकिन मनास्तिती बड़ी चिंता जनक रहती है, आवसाद युक्त मनास्तिती, और इनका बिवाह भी लंब से होता है, अगर शनी पंचंभाव में उच्छ रासिस्त हैं, तो जुए सटे तथा भू यानि जमीन जादाद में निवेश करने से लाव प्राप्त होता है, ध्यान रहे उच्छ शनी, पंचमस्त होने से पतनी लाव, धान रपहाव को देखते हुए शुभ परिणाम देते हैं, याद रखेगा, अवस्था अगर अच्छी है तो, कुछ जोतिश कामत ऐसा भी है, कि जातक कर्तब निष्ठ और प्रवंध कुशल होने से, वित्प्रवंध या राजनीती छित में भी सफलता प्राप्त करता है, मित्रों का इसने सहयोग व्यापारिक छित बढ़ाने के लिए सहायक होता है, और भावक्ता और संबेदना का अभाव, प्रगाड या अंतरंग मैत्री में बाधक भी होता है, ज्यादा भावक्ता इनके लिए ठीक नहीं होती, ऐसा जातक सुख और मनोरंजन के मामले में थोड़ा अभागा होता है, सुख और मनोरंजन इसको नहीं मिलता, और उद्यम और परिश्यम में ही सुख मानना पड़ता है, निरंतर महिनत करना ह चठे भाव में शनी, शत्रू, रोग और रिड, चठा भाव है, विशिष्ट ब्यवसाईग बनाता है शनी, दक्ष व्यत्तिव होता है ब्यवसाई में, ऐसा जातक अपने छेत्र में पारंगत और दत्य चित्थो करके अचूक कारे करने से यश्किर्ती प्रप्त करते हैं, कामकाच का बोज तथा जिम्यदारियां उसे सब बूढ़ा कर देती हैं, वह व्यक्ति जो चठे घर में शनी है, शांत, अंतर वुखी अपने अंदर ही अंदर विचार करना, विचार शील और विश्वसनी व्यक्ति होता है, कई जातक शत्रू पर बिज़े और धनलाब भी प्राप्ति करते हैं, क्योंकि शत्रू को शनी छठे होकर के दबाएंगे, बलवान, बिनय, बुद्धिमान तथा प्रतिष्टित व्यक्ति होता है, और शनी पर पापत तो अगर है, तो सहाय कोंसे परेशानियां और शत्रू के करणधन और प्रतिष्ठा की हानी भी होती है अब कई जातक ठंडी के रोग, निशीत रोग बिगणने से बिशम रोग के पीडा से परिशान हो जाते हैं, बिश्चे निश्चे ही ऐसा बिक्ति सहासी होता है, परिश्चमी होता है, किन्तु कभी-कभी सहायकों या नौकरों से, स्रमिकों से परेशानी इस दप्ति को मिल छठे घर में शनी होने से ये प्रवाव रहता है, सब्तम भाव पत्नी के भाव में शनी दिगबली होते हैं, जातक दामपत्य जीवन में मतवेद और बैमनस से पूर्ण जीवन जीता है, इस बिक्ति को काम सुख अच्छा नहीं लगता, काम सुख में कम ही होती है, या फिर अनैतिक प्रणे संबंध से कलेश पाता है, अनैतिक किसी और से प्रेम करता है, और मन अपनी पत्नी में नहीं लगता है, हाँ ऐसा जातक राजनीती में यश, सफलता, प्रसिद्धी जरूर प्रात्त करता है, कार्य बिलंब से या बड़ी आयू की कन्या से विवाह करके सु चीक है, कारी योजना बनाने में दक्ष होता है साब 31 सब्तम में स्थान में शनीरिस का, और संभावित परिस्तितियों में पुर्वानुमान करने में बड़ा कुशल होता है कि आने वाले कल में ऐसा ऐसा होगा, इंट्यूशन हो जाती है, कई जातक कामकाज में बिस्तता के कार्ण समुचित बिश्राम न कर पाने से रोग पीडित भी हो जाते हैं, वह पतनी से प्यार दुलार तो करता है, परन्तु प्यार का प्रदर्शन नहीं करता, दिखावटी नहीं करता, ये उसके सुभाव में हैं, शायद उस शब्दों से अधिक कर्म और कर्मठता को महत् पूर देता है, इसी लिए ऐसा है, शनी का सुभाव अस्टम भाव में, जातक में क्या कुछ देगा, जातक को मेला कुचला रखने रहने का सुभाव होगा, कई लोग होते ऐसे देखा है, मलिन, दरिद्री, होगा तो भी खाएंगे नहीं, कुरूर सुभाव, मित्र सेहीन, अस्वस्थे और गुपतांग रोगी बनाते हैं, ऐसे विक्ति की आजीविका में बाधाएं बढ़ी आती हैं, बहुत लंबी विमारी के बाद निधन होता है इसे विक्ति का अश्टम अस्थान पर शनी, बैबाहिक जीवन नीरस और रूखा होता है, ऐसा जातक साउधान, गंभीर प्रकृति तथा कर्तव निष्ठ होता है, यह वित्व प्रबंधन यानि धन प्रबंधन करने में कार्याले बिवस्था आईकर या बीमा कारे में कुशल होता है, बीमा इत्यादी में, कई जातक दर्शन अध्यात्न या तंत्र मंत्र में रुची लेकर उसका गहन अध्यन करके, मिडिटिशन रित्यादी के द्वारा, साधना के द्वारा सिध्धी भी प्रात करते हैं, और इस बिक्ति को वसियत या विवाह संबंध से धन पाने की आशा नहीं करनी चाहिए, ऐसे जातक को शल लिक्रिया से भी भै हुआ करता है, यानि कि ऑप्रेशन औग गोटाले से कलेश तथा दुरूबल द्रिष्टी सुक्ष्मने दुरूबल कमजोर द्रिष्टी देते हैं, जातक आस्तिक बैज्ञानिक सोच वाला होता है, शनी की दशा पिता के लिए मारक हो सकती है, कई जातक कठिन परिश्यम और सतत प्रयास से बुढ़ापे में सक्ता सुक और प्रतिष्टा प्राप्त करते हैं, अंतरमुखी एकाकी तथा लंबी आत्रा से ये बेक्ति सुक्षी होता है, धर्म और उच्छ सिक्षा की उसके जीवन में बिशिष्ट भूमिका होती है, सत्य न्याय और समानता का प्रेवी होता है सजातक, कई जातक दर्शन धर तथा विज्ञान में रुची लेकर महत्यपूर तद तो खोजता है और ये शश्वी होता है, नमंभाव में शनी, विक्ति को धर्मात्मा तो जरूर ही बनाते हैं, दसंभाव में शनी, चरम सीमा तक सफलता देते हैं, उच्चतम, इस्तिती तक पहुँचाने में शनी दृष्टित होते हैं, यदा-कडा पत्नी की उपर शनी की दसंध्रिश्टी पड़ेगी ना पत्नी के घर पे, तो जातक में रुष्ट या अप्रसन रहने की उसकी पत्नी की आदत होती है, उसकी पत्नी तुनंग मिजशा उससे नाराज रहती है, कई जातक एक आग्रता, क उस पद प्रतिष्ठा पर बने रहने के लिए साउधानी और सजगता की आवश्यक्ता होती है, तनिक सीला परवाही उसे कलंकित करके पतन के गर्त में धकेल सकती है, क्योंकि पोस्ट पर कोई बैठा हुआ राजा, अगर गलती करेगा, तो पूरी प्रजा उसका कलंक उसको द ग्यारोही भाव में शनी यश, अधिकार, धन और परतिष्ठा के व्रद्धी करते हैं, कभी कबार बनावटी मित्रता या परिचे दुख बढ़ाता है, बनावटी परिचे और मित्रता इनकी दुख का काण हो जाती है, कई जातक प्रेम में धुखा खा जाते हैं, ग्यारो लावस्त शनी पर अगर सूरी के दुख्ती है, तो व्रद्धी को राजनीती में सफल का प्राप्त करवाते हैं, और सुन्दर तथा मिलनसार व्रद्धी होता है, लोगों के साथ मिलकर टीम वर्किंग, टीम भावना से किये गए कारिया लाव देते हैं, और निष्ठावान तथा कारे कुशल तथा प्रगती शील बनाते हैं, ग्यारवे घर में शनी, बारवे घर में शनी, बारवे घर है क्या, जेल खाना है, हॉस्पिटल है, ठीक है, बे है, पत्नी का, सैन का क्ष्व है, तो बारवे घर में शनी शत्रों की व्रद्धी करते हैं, और जातक में नि कितान का सुख नहीं देते। बुढ़ापे में कठनाई, धन की हानी, परिवार से ब्योग, यह मैंने जब देखा हुआ है कुंडलियों में। बेकार के कलंक, शयन सुख में कमी, मकान इत्याद की कमी, यदा-कदा भाउकता, भै या संबेगों में बहकर काम करने की आदत व्य पहल नहीं करता, आदत, सच तो यह है कि मिलनसार नहीं होता यह बट्टी, और लोगों से मिलने जुले में कत्राता है, शायद परदे के पीछी रहकर, दीन दुखियों या अभाव ग्रस्त लोगों की सहायता करना इसे सुख संतोस दिया करता है, बहुत ज़्यादा यश्क कीरती का लोगी नहीं होता, ठीक है, तो यहाँ एक बात और समझ लेना, जोतिश में उपच्चे अस्थान तीन, छे और दस, उपच्चे अस्थान कहे गए हैं, या ग्यार्वे भाव में, शनी की इस्थिती को शुभ और कल्याण पर माना जाता है, नवमस्थ शनी जातक को आस्तिक वाद धार्मिक बनाता है, धर्म की मूल तत्त को जानने के लिए धर्म का गहन अध्यन और वैज्ञानिक विश्रेशन किया करता है, बहुधा कर्म यानि दसंभाव, लाब यानि एकादश भाव का शनी, धन, मान, यश बढ़ाता है, धन यानि दुतिय, पराक्रम यानि तर्तिय, तता रोग यानि छठे भाव का शनी, थोड़े अधिक परिश्वम से यस और सफलता प्रदान करवाते हैं, तो इस प्रकार से शनी के करकत्तों के साथ साथ शनी देव के बारा घरों में होने का प्रतिफल है, जोतिश ग्रंत हो, आपका अनुभाव, और एक दूसरे के साथ ये वीनमे प्रडाली, जो जोतिश सिक्षा की है, वो जोड़ करके चलिएगा, सीखने के लिए होड भी चा अगर निंदा करोगे, तो सीखने ही पाओगे, किसी की भी निंदा न करो, आनंद में रहना है, तो अपनी पढ़ाई करो, जोतिश में खूब अध्यन करो, और कोई कम जानता है, कोई ज्यादा जानता है, कोई किसी का सुभाव नहीं ले सकता, चमकते दोनों हैं चंद्रमा और सूरज एक में गर्मी होती है एक में ठंडक होती है सबको ईश्वर ने उनके सुभाव के नुसार बनाया है निंदा ना हम सूरे के करें न चंद्रमा की सूरी अगर निंदा करेंगे तो गर्मी के बिना अन नहीं होगा चंद्रमा के निंदा करे तो शीतलता, सुंदरता, जगत के खुब सूर्थी नहीं आएगी और शरीर में पुष्टी नहीं आएगी इसलिए कभी निंदा न करे, आनंद से विद्या अध्यन करे, जोतिश विद्या अध्यन का विशे है, तो वस यहाँ पर लेते हैं, आपसे विद्या उना हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, राहु के कारकत्व पर, राहु के राशियों पर शर्शा करेंगे, तब तक पढ़ते रहिए, देखते रहें वीडियो और सीखते रहिए, नमस्कार जशेकृष्णापर नाम